Hello friends, welcome to Magadh education. Magadh education में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे तुगलक वंश से संबंधित इंपॉर्टेंट MCQs जो सभी एग्जाम्स में इससे क्वेश्चंस बनते हैं। तो आज का जो हमारा मेन टॉपिक होगा वो होगा तुगलक वंश। इससे पहले हम लोग खिलजी वंश से संबंधित, गुलाम वंश से संबंधित MCQs डिस्कस कर चुके हैं। तो आज का टॉपिक होगा हमारा तुगलक वंश, यानी तुगलक वंश से संबंधित हम लोग लगभग 25 जो important top most important questions होंगे उसे आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज अपने क्लास की तरफ। तो ये हमारा आज का पहला क्वेश्चन है तुगलक वंश से संबंधित, चलिए इसे डील करते हैं। तो गाजी मलिक किस वंश का संस्थापक था? ठीक है, यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि जो गाजी मलिक था वो किस वंश का संस्थापक था। तो याद कीजिए जो खिलजी वंश है, खिलजी वंश के अंतिम शासक, खिलजी वंश से संबंधित भी हम लोग काफ़ी सारे MCQs डिस्कस किए हैं। अगर आप वो क्लास नहीं देखे हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में आपको उसकी भी MCQs की क्लासेस आपको मिल जाएगी खिलजी वंश से संबंधित। तो यहाँ पे हम लोग टॉपिक वाइज चल रहे हैं, बाकी सारे टॉपिक्स भी आपको करवाए गए हैं, मोहम्मद गौरी से संबंधित, गजनबी और यहाँ पे बहमनी और विजयनगर साम्राज्य से संबंधित भी MCQs सभी आपको करवाए गए। तो यहाँ पे गाजी मलिक किस वंश का संस्थापक था? तो यहाँ पे तुगलक वंश से संबंधित है। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? तुगलक। तो ये गाजी मलिक कौन था? तो याद कीजिए खिलजी वंश के बाद जो वंश आता है वो होता है तुगलक वंश, तुगलक, Tughlaq dynasty. तो यहाँ पे खिलजी वंश के जो अंतिम शासक थे, खिलजी वंश के अंतिम शासक नसीरुद्दीन शाह, ठीक है, नसीरुद्दीन जिसे बोलते हैं, तो उनकी मृत्यु के बाद यहाँ पे तुगलक वंश की नींव रखी गई थी। किसके द्वारा? तो ये गाजी मलिक, किसके द्वारा? गाजी मलिक के द्वारा। और ये गाजी मलिक कौन था? जिसका नाम है जो गद्दी पर बैठा, जिसका नाम था ग्यासुद्दीन, ग्यासुद्दीन तुगलक। ठीक है, ये ग्यासुद्दीन तुगलक ही है जो इसने यहाँ पे तुगलक वंश की नींव रखी थी, यानी तुगलक वंश की स्थापना की थी। तो यहाँ पे ग्यासुद्दीन तुगलक को ही गाजी मलिक की उपाधि दी गई थी। किसके द्वारा? था अलाउद्दीन खिलजी ने ही यहाँ पे ग्यासुद्दीन तुगलक को गाजी मलिक की उपाधि दी थी और इसने ही यहाँ पे तुगलक वंश की नींव रखी। कब? 1320 ईस्वी में। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? तुगलक। ठीक है, गाजी मलिक कौन से वंश का संस्थापक था? तुगलक वंश का संस्थापक था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चले तो यहाँ पे नेक्स्ट है खिलजी वंश के अंतिम शासक जिसका नाम था नसीरुद्दीन शाह, जिसे नसीरुद्दीन खुसरो शाह भी बोलते हैं, कि हत्या कर गाजी मलिक ने कब तुगलक वंश की स्थापना की। अब यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन कर रहा है जो खिलजी वंश का अंतिम शासक था नसीरुद्दीन खुसरो शाह या फिर नसीरुद्दीन शाह, तो इसकी हत्या कर, ठीक है, किसने?
Tughlaq वंश की नींव रखी थी? तो गाजी मलिक ने रखी थी, गयासुद्दीन तुगलक ने रखी थी, ये जस्ट आपको बताया गया। तो कब रखी थी ये आपको बताना है। तो 8 सितंबर 1320 ईस्वी में जो नसीरुद्दीन खुसरो शाह है, तो यहाँ पे थोड़ा सा समझते हैं कि खिलजी वंश के सबसे महत्वपूर्ण शासक थे अलाउद्दीन खिलजी। उन्होंने काफ़ी सारे सुधार किए हैं सैन्य संबंधी, अर्थव्यवस्था संबंधित, बाजार से संबंधित। उसके बाद उनकी मृत्यु के बाद यहाँ पे जो शासक आते हैं अगले, लेकिन वो ज़्यादा योग्य नहीं होते हैं। तो यहाँ पे जो अंतिम शासक होते हैं, आप देख रहे हैं नसीरुद्दीन खुसरो शाह, तो ये एक हिंदू व्यक्ति होता है, ठीक है। क्या होता है, एक हिंदू व्यक्ति होता है जो इस्लाम धर्म को अपना करके यहाँ पे शासन करने लगता है दिल्ली पर। कौन? नसीरुद्दीन खुसरो शाह। लेकिन इसे हटा दिया जाता है किसके द्वारा? गाजी मलिक के द्वारा। और यहीं पे नींव रखी जाती है तुगलक वंश की 8 सितंबर 1320 ईस्वी तक। तो ये नसीरुद्दीन खुसरो शाह अल्प समय के लिए, अल्पकाल के लिए शासक बना था खिलजी वंश का। कुछ महीनों तक ये शासन भी किया था, ठीक है, कुछ महीनों तक शासन भी किया था, लेकिन इसे फिर क्या हुआ था, हटा दिया गया था मलिक गाजी के द्वारा, ठीक है। ये एक हिंदू था, इस्लाम धर्म अपना करके उपाधि धारण करके ये शासन करने लगा था दिल्ली पर, ठीक है। तो नाम याद रखना है, अंतिम शासक नसीरुद्दीन खुसरो शाह को हरा करके गयासुद्दीन तुगलक ने तुगलक वंश की नींव रखी। गाजी मलिक उन्हीं का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा गाजी मलिक, जिसे गाजी तुगलक भी कहते हैं, तो निम्नलिखित में से किस शासक का वास्तविक नाम है? तो गाजी मलिक किसका वास्तविक नाम है? गयासुद्दीन तुगलक का। ये गाजी मलिक उपाधि दी गई थी किसके द्वारा? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी के समय ये सीमावर्ती क्षेत्रों में गवर्नर था। कौन? गाजी मलिक। और काफ़ी बार उस समय लगभग पाँच से छः बार मंगोलों का आक्रमण भी हो रहा था अलाउद्दीन खिलजी के समय, जिसमें इसने भी उस अभियान किया था। तो यहाँ पे गयासुद्दीन तुगलक को ही गाजी मलिक की उपाधि दी गई थी। जब गाजी मलिक गद्दी पर बैठा तब ये गयासुद्दीन तुगलक नाम से प्रसिद्ध हुआ और शासन करने लगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट है मंगोल को पराजित करने के कारण, ठीक है, मंगोलों को पराजित करने के कारण किसने अपने सेनापति गयासुद्दीन तुगलक को गाजी मलिक की उपाधि प्रदान की थी, ठीक है। तो यहाँ पे बताया गया आपको काफी बार मंगोलों का आक्रमण हुआ था, तो किसने यहाँ पे मंगोलों को पराजित करने के बाद गाजी मलिक की उपाधि किसने दी थी, ठीक है, अपने सेनापति गयासुद्दीन तुगलक को किसने उपाधि दी? तो आंसर क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी है, बलबन है, फिरोज खिलजी है और नसीरुद्दीन खुसरो शाह है। तो किसका सेनापति था ये? अलाउद्दीन खिलजी का। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था कौन? गाजी मलिक, जिसे गयासुद्दीन तुगलक कहते हैं, उसे ही इसने उपाधि दी थी गाजी मलिक की। मंगोलों से आक्रमण करके उसे पराजित करने के बाद। ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गयासुद्दीन तुगलक ने कितने बार मंगोलों, मंगोल आक्रमण को विफल किया? यानी बताइए जो गयासुद्दीन तुगलक है, ठीक है, तुगलक वंश का संस्थापक, उसने पूर्ण रूप से कितने बार मंगोलों को असफल किया? उनतीस बार, पंद्रह बार, पैंतालीस बार या पैंतीस बार? आंसर क्या होगा? कितने बार उसे विफल किया मंगोलों को गयासुद्दीन तुगलक ने? तो इसका आंसर हो जाएगा टोटल उनतीस बार। ठीक है तो ये क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, पूछे जा सकते हैं कि निम्नलिखित में से कौन दिल्ली सल्तनत का शासक है जिसने मंगोलों को उनतीस बार असफल किया? आंसर क्या हो जाएगा? उनतीस। इसके समय मंगोलों से काफ़ी ज़्यादा आक्रमण हो रहे थे क्योंकि इसके सीमा क्षेत्र में मंगोल घुसना चाहते थे और गयासुद्दीन तुगलक वो इन्हें भारत से बाहर ही रखना चाहता था और जिसमें गयासुद्दीन तुगलक सफल रहा था। तो यहाँ पे मंगोलों से उनतीस बार संघर्ष किया और उसमें वो सफल रहा और उसे भारत में मंगोलों को घुसने नहीं दिया। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले गयासुद्दीन तुगलक कहाँ का सूबेदार था? अब बताइए, वो दिल्ली पर जब गद्दी पर नहीं बैठा था यानी शासक बनने से पहले वो कहाँ का सूबेदार था? वारांगल का, बंगाल का, पंजाब का या जारौल का? बताइए कहाँ का सूबेदार था? आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, पंजाब का क्या था? सूबेदार था गयासुद्दीन तुगलक। इसके बाद ही वो यहाँ पे नसीरुद्दीन खुसरो शाह को पराजित करके तेरह सौ बीस ईस्वी में दिल्ली पर गाजी वंश, जिसे तुगलक वंश कहते हैं, उसकी स्थापना करता है और शासन करने लगता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दाग व हुलिया प्रथा। हम लोग पढ़े थे इसके बारे में, दाग व चेहरा प्रथा जिसे बोलते हैं, के प्रणेता थे, लेकिन उसे प्रभावशाली ढंग से गयासुद्दीन तुगलक ने लागू किया। तो याद कीजिए, जब हम लोग प्रीवियसली खिलजी वंश के बारे में पढ़े थे तो उसने नई सैनिक व्यवस्था लाई थी और नए सारे भू राजस्व भी लाए थे, जिसमें से कुछ नए नए प्रकार के कर थे। ठीक है, साम्राज्य विस्तार के तौर पे उसने काफ़ी सारे सुधार किए थे अलाउद्दीन खिलजी ने। तो उसी के संबंध में यहाँ पे क्वेश्चन है कि खिलजी द्वारा ही आपको याद होगा कि सबसे पहले जो घोड़े दागने की प्रथा एवं हुलिया लिखने की प्रथा सबसे पहले खिलजी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। लेकिन उसने शुरुआत किया और नगद वेतन देने की शुरुआत की अलाउद्दीन खिलजी ने, लेकिन उसे पूर्ण रूप से व्यवस्थित ढंग से किसके द्वारा लागू किया गया था? तो ये क्वेश्चन आपको पॉइंट दिमाग में नोट करना है, गयासुद्दीन तुगलक द्वारा। तो यहाँ पे आंसर तो अलाउद्दीन खिलजी होगा, लेकिन ये यहाँ पे क्वेश्चन देखिए किसकी प्रथा थी, लेकिन प्रभावशाली ढंग से गयासुद्दीन तुगलक ने लागू किया, तो वो अलाउद्दीन खिलजी सबसे पहले इसकी शुरुआत किया था। ठीक है, तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, सबसे पहले हुलिया लिखने, घोड़े दागने की प्रथा अलाउद्दीन खिलजी ने शुरू की थी। अब व्यवस्थित ढंग से लागू किसने किया था? तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक ने। क्लियर?
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे यहाँ कि डाक प्रणाली को पूर्णता किसने व्यवस्थित किया? डाक प्रणाली, ठीक है, जो डाक प्रणाली है इसकी इसकी भी पूर्ण रूप से व्यवस्थित ढंग से लागू किसके द्वारा किया गया? गयासुद्दीन तुगलक, बलबन, मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज तुगलक। तो आंसर होगा गयासुद्दीन तुगलक ने। तो यहाँ पे गयासुद्दीन तुगलक ने काफ़ी प्रयास किए, लेकिन इसकी इसका जो शासन काल होता है ये 1320 से मात्र 1325 ईस्वी तक ये शासन कर पाता है। ऐसे तुगलक वंश की बात करें तो 1320 से लेकर के तुगलक वंश तेरह ईस्वी तक चला। ऐसा ये मूल रूप से कहा जाता है कि मूल रूप से इसका जो टाइम पीरियड है वो इतना है, लेकिन कहीं कहीं पे यहाँ पे 1414 दिया रहता है, 1320 ईस्वी से 1414। तो अगर ऑप्शन में ये नहीं है तो आपको ये टिक करना है, ठीक है। तो ये मूल रूप से बोला जाता है कि तेरह सौ अंठानवे, लेकिन यहाँ पे 1320 से 1414 भी दिया रहता है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना, ये तुगलक वंश का टाइम पीरियड है, Tughlaq dynasty का ये शासन काल है, तो इसे आपको याद रखना है। तो ये इस 1320 से 1325 ईस्वी तक गयासुद्दीन तुगलक ने शासन किया। मात्र पच्चीस पाँच वर्षों तक ही उसने यहाँ पे दिल्ली पर शासन किया। उसके बाद इसकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद इसका बेटा जो मोहम्मद बिन तुगलक होता है वो शासक बनता है। इसकी मृत्यु के पीछे भी एक रीज़न है, ठीक है। एक संत थे जिनका नाम था निज़ामुद्दीन औलिया। निज़ामुद्दीन औलिया की ही इसकी इसे बद्दुआ लगी थी, ऐसा कुछ इतिहासकार का कहना है कि उसने कहा था कि दिल्ली अभी दूर है, यानी दिल्ली पर तुम ज़्यादा समय तक शासन नहीं कर पाओगे। ऐसा किसने कहा था, ये भी क्वेश्चन हम लोग प्रीवियसली डिस्कस किए थे, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो डाक प्रणाली को पूर्णतः किसने व्यवस्थित किया, उसे सुधार करके पूर्णतः लागू किसने किया, गयासुद्दीन तुगलक ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सुल्तानों में से बताइए किसने कृषि आपदा, कृषि आपदा किसे कहेंगे, जैसे कि अकाल पड़ना, अनावृष्टि होना की स्थितियों में राजस्व की छुट्टी देने की नीति, छूट देने की नीति किसने अपनाई, ठीक है। अब जैसे कि फसल खराब हो गई, अकाल पड़ गया, अनाज की कमी हो गई, उस तौर पे जो कर होते थे, कर ना लेने की व्यवस्था किसने अपनाई, यानी कर में वो छूट देते थे, तो ये गयासुद्दीन तुगलक ने ही ये नीति को अपनाई थी, ठीक है। ऐसे प्रीवियसली बाकी जो शासक होते थे, अकाल पड़े या फिर फसल खराब हो, उनसे उन्हें कोई मतलब नहीं होता था, उन्हें बस जितना भी लगान वसूला जाता था, जितना तय किया जाता था, उतना ही उनसे लिया जाता था। तो इसने काफ़ी किसानों के प्रति भी दया दिखाई और यहाँ पे कर में छूट दी, ठीक है। तो नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत में पहली बार सिंचाई के लिए कुएं एवं नहरों का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो बताइए कि दिल्ली सल्तनत का वह कौन सा शासक था जिसने सिंचाई के लिए नहरों का निर्माण कराया, कुआं का निर्माण करवाया, वो कौन सा शासक था?
क्या होगा आंसर? गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है। गयासुद्दीन तुगलक ने ही सिंचाई के लिए नहरों का निर्माण करवाया था जिससे सिंचाई होती थी। प्लस यहाँ पे जो तुगलका, जो ये तुगलकाबाद शहर है, तुगलकाबाद शहर का निर्माण भी यहाँ पे गयासुद्दीन तुगलक ने ही करवाया था, तो ये भी आपको याद रखना है। और यहाँ पे मंगोलों को इसने उनतीस बार आक्रमण, उनतीस बार असफल किया। किसे असफल किया? मंगोलों को। किसने? गयासुद्दीन तुगलक ने मंगोलों को उनतीस बार असफल किया और मंगोलों को असफल करने के बाद मलिक उल गाजी की उपाधि भी धारण किया था। तो ये भी याद रखना है, मलिक उल गाजी की उपाधि भी किसे दी गई थी? किस, किसकी उपाधि थी ये? गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है। तो ये नाम याद रखना है। क्लियर? आगे चले तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट किस सुल्तान द्वारा खलीसा क्षेत्रों में भूमि की नपाई के स्थान पर नश्क एवं गल्ला बटाई प्रथा को जारी किया गया? अब बताइए निम्नलिखित में से वो कौन से शासक है? अलाउद्दीन खिलजी, बलबन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक या फिर मोहम्मद बिन तुगलक। इन चारों में से वो कौन शासक है जिसने भूमि की नपाई को ना करके यानी उसके स्थान पर नक्शे यहाँ पे दिए हैं, नक्श एवं गल्ला बटाई की प्रथा किसके द्वारा चालू की गई थी? यहाँ पे ऑप्शंस, चार ऑप्शंस दिए गए हैं, बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। अलाउद्दीन खिलजी है तो इसने तो भूमि को नाप कर आपको बताया गया था, बलबन है, गयासुद्दीन तुगलक है और मोहम्मद बिन तुगलक है। क्या होगा आंसर? जी नहीं, गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? गयासुद्दीन तुगलक। इसने अकाल के समय में कर से संबंधित छूट भी दिए एवं भूमि को नाप करके उससे कर नहीं वसूला जाता था, ठीक है। यहाँ पे बटाई भी की जाती थी नक्श के आधार पे और गले के आधार पे। तो ये सभी प्रथा गयासुद्दीन तुगलक के थे। नेक्स्ट है, दिल्ली के किस सुल्तान ने यह नियम बनाया कि किसी एक वर्ष में भू राजस्व में या एक बटा दस या एक बटा ग्यारह से अधिक की वृद्धि नहीं की जाएगी। या बताइए निम्नलिखित में से वो कौन से शासक है जो भू राजस्व लिया जाता था, एक प्रकार का भूमि कर है भू राजस्व, तो उसमें एक बटा दस या फिर एक बटा ग्यारह से इसकी बढ़ोतरी इंक्रीजमेंट नहीं की गई थी इस टैक्स में। किसके द्वारा ये प्रथा लाई गई थी? अलाउद्दीन खिलजी, गयासुद्दीन तुगलक, फिरोज तुगलक और सिकंदर लोदी। बताइए क्या होगा आंसर?
बिल्कुल, यहाँ पे ग्यासुद्दीन तुगलक इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। क्या होगा आंसर? ग्यासुद्दीन तुगलक इसका करेक्ट आंसर होगा। इसने ही ये कर सुनिश्चित किया था कि इसमें वृद्धि नहीं होगी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सुल्तान राजस्व निर्धारण हेतु भूमि मापन के संबंध में से संबंध नहीं था? यानी इन चारों शासकों में से भूमि मापन से उनका संबंध नहीं था, यानी जो भूमि नाप करके यहाँ पे लगान तय किया जाता था और वसूला जाता था, वो प्रथा यहाँ पे से किन शासक से संबंधित नहीं है? ग्यासुद्दीन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, सिकंदर लोदी या शेरशाह? क्या होगा आंसर? ग्यासुद्दीन तुगलक, ठीक है। ग्यासुद्दीन तुगलक ने ही यहाँ पे भूमि के मपाई नपाई के संबंध में इसका कोई संबंध नहीं था ग्यासुद्दीन तुगलक का। ये नक्श और गले इनसे संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल अभियान विजय के बाद ग्यासुद्दीन तुगलक ने किसे संदेश भेजा कि उनके दिल्ली पहुंचने से पूर्व वह दिल्ली छोड़ दे? अब यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, यहाँ पे एक रीजन भी आएगा, यहाँ पे थोड़ा सा समझते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि यहाँ पे जो ग्यासुद्दीन तुगलक है, ठीक है, ये मंगोलों से आक्रमण करने के बाद, ग्यासुद्दीन तुगलक आक्रमण करने के बाद यहाँ पे इसने मलिक उल गाजी की उपाधि धारण की, ठीक है, अपना साम्राज्य विस्तार कर रहा था। इसी समय ये जाता है एक अभियान पे, बंगाल अभियान, ठीक है, बंगाल और बिहार अभियान बोल सकते हैं। तो ये जाता है बंगाल बिहार अभियान पर इस क्षेत्र को जीतने, और यहाँ पे इस क्षेत्र को ये क्या कर लेता है, जीत भी लेता है। इसी पश्चात यहाँ पे इसे खबर मिलती है कि जो ग्यासुद्दीन तुगलक का बेटा है मोहम्मद बिन तुगलक, वो निजामुद्दीन औलिया जो कि एक सूफी संत थे, उसके वो क्या बन गए हैं, शिष्य बन गए हैं। कौन? मोहम्मद बिन तुगलक। तो ये खबर मिलती है यहाँ पे ग्यासुद्दीन तुगलक को, और वो काफ़ी ज़्यादा क्रोधित होते हैं। और यहीं पे यहीं पे तुगलक, ग्यासुद्दीन तुगलक कहते हैं कि मेरे दिल्ली पहुंचने से पहले, ठीक है, मेरे दिल्ली पहुंचने से पहले ही आप दिल्ली छोड़ दीजिए। ऐसा ग्यासुद्दीन तुगलक ने किसे कहा था? निजामुद्दीन औलिया को कहा था, क्योंकि वो दिल्ली पहुंचे हुए थे भेंट करने इनसे, और इन्हें भेंट करने से इनकार कर दिया था ग्यासुद्दीन तुगलक ने। तो यहाँ पे किसे कहा था? निजामुद्दीन औलिया ने, ठीक है। किसे संदेश भेजा? निजामुद्दीन औलिया को। आंसर हो गया ऑप्शन डी। और ये निजामुद्दीन औलिया के बारे में भी हम लोग पढ़े थे, सूफी संत थे एक, ठीक है, और ये मोहम्मद बिन तुगलक इन्हीं के शिष्य थे।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बताइए, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने निजामुद्दीन औलिया ने वेट करने से इनकार किया था? तो बताइए, जो कौन से सुल्तान थे निज़ामुद्दीन औलिया, जो कि एक सूफी संत थे, उसने उस उनसे वेट करने के लिए इनकार किया था। तो संत की दुआ और बद्दुआ दोनों ही बहुत ही जल्दी लगती है। तो यहीं पे निज़ामुद्दीन औलिया ने बद्दुआ दी थी किसे? गयासुद्दीन तुगलक को। और यहीं पे वो मात्र 1320 ईस्वी से 25 यानी मात्र पाँच वर्षों तक ही ये शासन कर पाया था। और इसी में जब वो बिहार बंगाल अभियान जीत करके वापस लौटा था तो उसी समय एक सम्मेलन का आयोजन हुआ था उस खुशी में जिसने मोहम्मद बिन तुगलक ने इस इसका आयोजन किया था और उसी सम्मेलन में गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? किस सुल्तान ने मना किया था? गयासुद्दीन तुगलक ने। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली अभी दूर है, यह चेतावनी किस सुल्तान को दी गई थी? ठीक है, यहाँ पे ये चेतावनी थी, यानी किस सुल्तान को ये दी गई थी दिल्ली अभी दूर है, किसने कहा था? ऑप्शन दिए गए हैं जलालुद्दीन खिलजी, रजी, रजिया, नसीरुद्दीन खुसरो और गयासुद्दीन तुगलक। तो दिल्ली अभी दूर है, ये चेतावनी किस सुल्तान को दी गई थी? आंसर क्या हो जाएगा? गयासुद्दीन तुगलक। ठीक है, जब वो बंगाल बिहार अभियान पे था तभी उसे औलिया ने कहा था दिल्ली अभी दूर है, यानी अभी तुम, इसका मतलब ये संत के द्वारा कहा गया था, ये निज़ामुद्दीन औलिया ने कहा था कि दिल्ली अभी बहुत दूर है, अभी तुम्हें शासन कितने समय तक करना है ये कोई नहीं जानता है, तुम दिल्ली पर शासन कर पाओगे या नहीं। तो ये संत की एक प्रकार की बद्दुआ बोल सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी चिढ़ता था निज़ामुद्दीन औलिया से, नफरत करता था, ये निज़ामुद्दीन औलिया को अपना शत्रु मानता था। कौन? गयासुद्दीन तुगलक। ठीक है, तो दोनों में मतभेद रहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो हुनूज दिल्ली ऊर दस्त, जिसका मतलब यही है दिल्ली अभी दूर है, ठीक है, अर्थात दिल्ली अभी दूर है, कथन आप किस सूफी संत से संबंध करते, यानी किस सूफी संत ने कहा था क्या हुनूज दिल्ली दूर अस्त, यानी दिल्ली अभी दूर है, किस सूफी संत ने कहा था? किसे कहा था? यहाँ पे गयासुद्दीन तुगलक को। तो आंसर क्या हो जाएगा? निजामुद्दीन औलिया ने। ठीक है, हजरत निजामुद्दीन औलिया इनका पूरा नाम है, जो कि बाबा फरीद के शिष्य थे। नेक्स्ट है, कौन सा सुल्तान अपने समकालीन संत निजामुद्दीन औलिया को शत्रु मानता था? अब बताइए निम्नलिखित में से कौन से सुल्तान हजरत निजामुद्दीन औलिया को अपना शत्रु मानता था, उससे नफरत करता था, वो कौन है? गयासुद्दीन तुगलक। ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, गयासुद्दीन तुगलक ने दिल्ली के निकट, ठीक है, कौन से किले का निर्माण कराया था? अब बताइए यहाँ पे जो गयासुद्दीन तुगलक का जो निर्माण कार्य है तो दिल्ली के निकट उसने कौन से किले का निर्माण कराया था? अलीदाबाद किला, तुगलकाबाद किला, सुल्तानगढ़ी किला या शाह जहानाबाद किला? आंसर क्या होगा? तुगलकाबाद किला का निर्माण करवाया था दिल्ली के निकट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु कैसे हुई? गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु कैसे हुई? तो यहाँ पे जब वो बंगाल और बिहार वाले क्षेत्र को जीतने के लिए चला था, उस क्षेत्र को जीत लिया था, तो उसी खुशी में उसके लौटने पर यहाँ पे एक सम्मेलन का आयोजन किया गया था, जो उनके बेटे मोहम्मद मोहम्मद बिन तुगलक ने इस सम्मेलन का आयोजन किया, जिसके पश्चात कहा जाता है कि एक लकड़ी का घर उनके ऊपर ही गिर जाता है और उनकी मृत्यु हो जाती है गयासुद्दीन तुगलक की। तो यहाँ पे गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु के बाद कौन शासक बनता है? उनका बेटा मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। तो अगला जो शासक आएगा तुगलक वंश का वो होगा मोहम्मद बिन तुगलक। तो कैसे होती है? लकड़ी के महल गिरने पर गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो जाती है। कब? तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में, ठीक है। तेरह सौ जो चौबीस और पच्चीस का जो टाइम है, इसी के पश्चात वो जाता है बंगाल वाले क्षेत्र को जीतने और वो जीत लेता है, और यहाँ पे पच्चीस में सम्मेलन आयोजित होता है होता है और इसमें इनकी मृत्यु हो जाती है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन है, गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु के बाद दिल्ली के गद्दी पर कौन बैठेगा? अब बताइए, बहुत इजी क्वेश्चन है। गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु के बाद दिल्ली पर कौन बैठेगा? तो उनका पुत्र मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। तो ये तेरह सौ पच्चीस से, ठीक है, तेरह सौ इक्यावन ईस्वी तक ये शासन करता है मोहम्मद बिन तुगलक। तो ये काफ़ी पढ़ा लिखा होता है, लेकिन इसे एक मूर्ख शासक भी बोलते हैं, काफ़ी विद्वान भी है ये मोहम्मद बिन तुगलक। इसकी बात करें तो अपने अंतिम समय में गयासुद्दीन तुगलक ने इसे अपना उत्तराधिकारी यानी शासक घोषित किया था। तो यहाँ पे अगला शासक बनता है मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, जिसका पहले जो नाम था वो था जूना खां, जिसे कहीं कहीं पे जौना खां भी लिखा होता है। ये मोहम्मद बिन तुगलक का नाम है और इसे उलू उलूग खां की उपाधि भी दी गई थी और इसे बुद्धिमान प्लस मूर्ख शासक भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद बिन तुगलक दिल्ली के गद्दी पर कब बैठा? बताइए दिल्ली के गद्दी पर कब बैठा? जस्ट आपको बताया गया तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में, जब यहाँ पे पच्चीस में गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु होती है, उसके बाद ही अगला शासक जो बनता है वो होता है मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, जिसे जूना खां भी बोलते हैं। नेक्स्ट है, मोहम्मद बिन तुगलक का वास्तविक नाम क्या था? अब बताइए वास्तविक नाम क्या हो जाएगा? जूना खां, कहीं कहीं पे जौना खां भी दिया होता है, ठीक है, कहीं कहीं पे जौना खां भी दिया होता है। और ये कब से कब तक शासन करता है? तेरह सौ बीस से लेकर के तेरह सौ इक्यावन ईस्वी तक। कौन था ये? ग्यासुद्दीन का बेटा था, ग्यासुद्दीन का पुत्र था और ये 1325 में गद्दी पर बैठा। और इसके समय बात करें तो इसके समय भी कई आक्रमण हुए। पाँच अभियान इसके दौरान किए गए और पाँचों में ये असफल रहा था। कौन? मोहम्मद बिन तुगलक। काफ़ी बुद्धिमान था, पढ़ा लिखा भी था, लेकिन इसके पश्चात भी वो पाँच लगातार अभियान में क्या रहा? असफल रहा था। इसके कारण इसे बुद्धिमान एवं मूर्ख शासक के तौर पे भी इसे कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, गयासुद्दीन तुगलक ने निम्नलिखित में से कौन सी उपाधि प्रदान कर मोहम्मद बिन तुगलक को अपना युवराज घोषित किया था? अब बताइए, गयासुद्दीन तुगलक अपने अंतिम समय में कौन सी उपाधि देकर मोहम्मद बिन तुगलक को युवराज घोषित किया था? सिकंदर शानी की, अल इमाम की, रैयत आला की या फिर उलूग खां की? आंसर क्या होगा? उलूग खां की उपाधि देकर के उसे युवराज के तौर पे घोषित किया था, जौना खां को या मोहम्मद बिन तुगलक को। ठीक है, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। मोहम्मद बिन तुगलक निपुण था। ठीक है, मोहम्मद बिन जो तुगलक था किसमें निपुण था? कला में, संगीत में, सुलेखन में या दर्शन में? आंसर क्या होगा? सुलेखन में वो निपुण था, बहुत ही बुद्धिमान भी बोलते हैं और मूर्ख भी बोलते हैं। किसे? मोहम्मद बिन तुगलक। ये जस्ट गयासुद्दीन तुगलक के अपोजिट काम कर रहा था। तो गयासुद्दीन तुगलक कृषि से संबंधित, कर से संबंधित उसकी व्यवस्था काफ़ी सही रही थी, लेकिन ये मोहम्मद बिन तुगलक जस्ट उसके अपोजिट काम कर रहा था। तो यहाँ पे ये सुलेखन में था, जिसे अंतिम रूप से कहा जाता है कि अंततः लोगों को इससे और लोगों को इससे और इसे लोगों से छुटकारा मिला इसकी मृत्यु के बाद, ऐसा कहा जाता है। तो ये लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। दिल्ली सल्तनत का सर्वाधिक विद्वान शासक जो खगोल शास्त्र, गणित एवं आयुर्विज्ञान सहित अनेक विद्याओं में माहिर था, ये क्वेश्चन आपके लिए, ठीक है। इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में करेंगे। ये क्वेश्चन आपके लिए है, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में करेंगे। अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश, मोहम्मद बिन तुगलक या सिकंदर लोदी। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। Thank you.